Namashkar Dosto, electrical technician channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video के द्वारा हम सीखेंगे कि किस प्रकार से AC power supply को dc में Convert करते हैं, वो भी bridge rectifier का उपयोग करके। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमें AC power supply को dc में Convert करना है, तो उसके लिए हमें तीन इक्विपमेंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। पहला तो हमारा Transformer होगा। दोस्तों, ये जो हमारा Transformer है उसका सिलेक्शन हम उसके इनपुट power supply और आउटपुट power supply के हिसाब से करते हैं। मान लेते हैं कि हमें इनपुट power supply 230 वोल्ट देना है, ठीक है, और आउटपुट में 24 वोल्ट देना है। तो यहाँ पे हम जो Transformer सेलेक्ट करेंगे उसमें हमारा जो रेशो होगा वो 240 बाई चौबीस वोल्ट होगा। उसके बाद देखिए दोस्तों, ये जो हमारा Transformer है वो AC power supply का वोल्टेज को स्टेप डाउन कर देगा। अब हमें AC power supply को dc में Convert करना है। AC power supply को dc में Convert करने के लिए हम diode का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे हमें चार diode का इस्तेमाल करना पड़ेगा और उनका कनेक्शन हम कुछ इस प्रकार से कर देंगे। यदि हम diode को कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देते हैं तो हम उसको बोलते हैं bridge rectifier. ठीक है, आप यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो हमारा वाइट पट्टी होता है वो ये बताता है कि ये वाला साइड एनोड है और ये वाला साइड कैथोड है। तो यहाँ पे हम जो चार diode इस्तेमाल करेंगे उनका कनेक्शन कुछ इस प्रकार से कर देंगे। उसके बाद देखिए दोस्तों, जो हमारा dc आउटपुट power supply होगा वो पल्सेटिंग टाइप होती है, तो उसको फिल्टर करने के लिए यहाँ पर हम एक Capacitor का भी उपयोग करते हैं। अब हमें इसका कनेक्शन करना है, तो कनेक्शन करने के लिए क्या करेंगे कि यहाँ से फेज सप्लाई कनेक्ट कर देंगे और यहाँ से न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर हमने इनपुट power supply कनेक्ट कर दिया। अब हमारा जो Transformer का आउटपुट टर्मिनल है उनमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और उसको ले जाके यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद ये जो नेगेटिव टर्मिनल है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो diode है उसके इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो कुछ इस प्रकार से हम इनपुट power supply का कनेक्शन कर देंगे। अब हमें यहाँ से आउटपुट power supply लेना है, तो आउटपुट power supply के लिए यहाँ से हमें फेज सप्लाई मिलेगा और यहाँ से हमें न्यूट्रल सप्लाई मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से हमने फेज सप्लाई ले लिया और यहाँ से न्यूट्रल सप्लाई ले लिया। अब यहाँ पे जो हमें dc आउटपुट power supply मिला है वो पल्सेटिंग टाइप होती है। अब उसको रेक्टिफाई करने के लिए हम यहाँ पे Capacitor का उपयोग किए। तो यहाँ पे जो Capacitor है उसका कनेक्शन बहुत ही सिंपल है। आपको क्या करना है कि एक टर्मिनल को न्यूट्रल सप्लाई से कनेक्ट कर देना है और दूसरे को फेज सप्लाई से कनेक्ट कर देना है। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से यदि हम कनेक्शन करते हैं तो हम AC power supply को dc में Convert कर देते हैं। यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पे हमें dc आउटपुट वोल्टेज उतना ही मिलेगा जितना हमने यहाँ पे स्टेप डाउन करके वोल्टेज को Convert किए थे। यानी कि यहाँ पर हमने 230 वोल्ट इनपुट power supply दिए थे और यहाँ पे हमें 24 वोल्ट आउटपुट मिल रहा था, तो यहाँ पे जो हमारा dc Convert होगा वो भी 24 वोल्ट आउटपुट dc सप्लाई ही होगा। यदि हमारा Transformer 12 वोल्ट में Convert करता या फिर 48 वोल्ट में Convert करता तो हमें यहाँ पे 48 वोल्ट ही मिलता। ठीक है, यानी कि जितना आउटपुट हमारा Transformer देगा उतना ही आउटपुट यहाँ पे dc सप्लाई हमें मिलेगा। ठीक है, I hope कि दोस्तों आपको ये video पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये video पसंद आए तो प्लीज़ इस video पर लाइक कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।